तो दोस्तों फिर हम एक बार बहुत अच्छा वीडियो लेके आए हैं। हमारा Windows 10 Update के कारण बहुत स्लो हो जाता है, ये कंप्लेंट बहुत सारे कस्टमरों की कई बार आती है। तो दोस्तों एक सॉफ्टवेयर आता है Windows 10 Update मैनेजर, ये बिल्कुल फ्रीवेयर है, इसके लिए किसी भी तरह के लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप इसको आराम से नेट से उतार सकते हैं। इसको उतारने के बाद इसमें चार ऑप्शन आते हैं, ये चारों ऑप्शन आपको डिसेबल करने हैं दोस्तों। ये चारों ऑप्शन डिसेबल करने के बाद आपके Windows 10 की जो अपडेट है वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो दोस्तों ये चारों ऑप्शन मैंने यहाँ पर डिसेबल कर दिए। ये चारों ऑप्शन डिसेबल करने के बाद आपको इसमें और बहुत सारे ऑप्शन है, शेड्यूल टास्क है, बीटा डिटेक्टर है। तो आप इस बीटा डिटेक्टर के थ्रू चाहें तो आपके Windows 10 के अनवांटेड जो सॉफ्टवेयर हैं जो आपको ज़रूरत नहीं पड़ती वो आप इसको यहाँ इस सॉफ्टवेयर के थ्रू अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। और जो बीटा शेड्यूल टास्क है, बीटा शेड्यूल टास्क में जाकर आप कुछ शेड्यूल्स चीज़ें होती है उस शेड्यूल चीज़ों को भी बंद कर सकते हैं। ये अनइंस्टॉल विंडोज़ क्लटर है, इसमें जाकर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा आपको ऐप अनइंस्टॉल करना है। ये शेड्यूल टास्क है, इस शेड्यूल टास्क के थ्रू भी विंडोज़ स्लो होने का बहुत बड़ा रीज़न होता है। तो दोस्तों इस सारे शेड्यूल टास्क को मैंने डिसेबल ऑल टास्क के थ्रू, अगर आप चाहें तो एक बार में ही डिसेबल ऑल टास्क कर दें। डिसेबल ऑल टास्क करने से ये सारे टास्क जो हैं आपके विंडोज़ के बैकग्राउंड में जो चलते हैं ये सारे टास्क बंद हो जाएंगे दोस्तों। इससे आपकी विंडो बिल्कुल भी स्लो नहीं होगी। अब इसके बाद हम दोस्तों आएंगे विंडोज़ सर्विसेज। विंडोज़ सर्विसेज जो इस सॉफ्टवेयर के अंदर दी गई है उसकी डिटेल यहाँ पर दी गई है। अब इसके बाद हम जो मोबाइल, लैपटॉप या अपने Computer में जो अनवांटेड सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे कुछ सॉफ्टवेयर हमारे Computer में विंडोज़ के संग फ्री आते हैं, अगर आपको वो नहीं चाहिए किसी काम के लिए, जैसे एक्सबॉक्स है, एक्सबॉक्स आपका किसी काम का नहीं है, तो, तो यहाँ प्रैक्टिकल हम एक, जैसे ये लिस्ट आ गई आपके Windows 10 की ऐप एंड फीचर्स की, यहाँ पर पूरी लिस्ट आ रही है। अब हम एक्सबॉक्स लाइव को यहाँ से रिमूव कर देंगे। तो दोस्तों ये रिमूव हो गया। अब हम वापस ऐप फीचर्स में जाके देखेंगे, यहाँ से रिफ्रेश करेंगे, इसको पीछे जाके वापस लेंगे आगे। तो दोस्तों ये सॉफ्टवेयर यहाँ से रिमूव हो गया। तो दोस्तों आप इस सॉफ्टवेयर के थ्रू windows update को Stop कर सकते हैं, जिससे आपकी विंडो बिल्कुल भी स्लो नहीं होगी। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमारे चैनल पे बने रहिएगा, जिससे आपको नई नई अपडेट्स और सॉफ्टवेयर्स के बारे में पता चल सके। धन्यवाद।